हेलो गाइस, तो आज के वीडियो में हम कर रहे हैं JB Gupta का सॉल्यूशन। इसमें करेंगे इलेक्ट्रिकल ट्रांसफार्मर के क्वेश्चन नंबर 26 से लेके 50 तक, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखो फर्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है आज में, a 50 hertz transformer having equal hysteresis and eddy current losses at rated excitation is operated at 45 hertz at 90% of its rated voltage. Compared to rated operating points, the core loss under this condition. तो बेसिकली हमें क्या करना है, लॉसेस को कंपेयर करना है दोनों केस में, ठीक है। तो देखो जब भी आपके कोई लॉसेस के क्वेश्चंस होते हैं, ठीक है, ट्रांसफार्मर के केस में, तो पहली चीज़ आपको क्या करनी है कि वी बाई एफ चेक करना है, ठीक है। पहले आपको क्या करना है, सिंपली वी बाई एफ को चेक करेंगे, ठीक है, कि सेम है या नहीं है। तो देखो जो फर्स्ट केस है, ठीक है, उसमें जो वोल्टेज है रेटेड वोल्टेज, तो चलो हम अज्यूम कर लेते हैं वो वी है वी, ठीक है। फ्रीक्वेंसी इसने दे दी फिफ्टी हर्ट्ज है, ठीक है। तो फर्स्ट केस में क्या आपका, ये आपका है फर्स्ट केस, क्लियर है। अब देखो दूसरे केस में इसने क्या बोला कि आप जो रेटेड वोल्टेज है ना उसका सिर्फ नाइन्टी परसेंट ही यूज़ कर रहे हो, यानी पहले रेटेड वोल्टेज क्या था वी, अब इसका नाइन्टी परसेंट कितना हो जाएगा पॉइंट नाइन वी, ठीक है, एंड डिवाइडेड बाय फ्रीक्वेंसी कितनी है फोर्टी फाइव हर्ट्ज। तो ये हो गया मेरा सेकंड केस। तो थोड़ा मैं सिंप्लीफाई करता हूँ तो मेरे को क्या मिलेगा वी बाय फिफ्टी, ठीक है। ये मेरा क्या है सेकंड केस है। तो आप देख सकते हो फर्स्ट केस और दोनों केस क्या है सेम है। तो यहाँ से आपने पता कर लिया कि जो आपका वी बाई एफ है, ठीक है, वी बाई एफ इस पर्टिकुलर क्वेश्चन के लिए क्या है सेम है, क्लियर है। पहला स्टेप हमेशा आपको यही करना है लॉसेस के केस में, ठीक है। लॉसेस का जब क्वेश्चन होता है पहले वी बाई एफ चेक करेंगे, क्लियर इतना। तो देखो ये हमारा हो गया, ठीक है, वी बाई एफ चेक कर लिया हमने। अब देखो क्या करेंगे, पहले फर्स्ट केस में आते हैं, ठीक है। फर्स्ट केस में इसने बोला कि आपके जो लॉसेस है वो क्या है सेम है। तो चलो हम अज्यूम कर लेते हैं कि आपका जो पी ई है यानी एडी करंट लॉस फर्स्ट, ठीक है, फर्स्ट केस है इसलिए, वैसे आपका हिस्टेरेसिस लॉस फर्स्ट केस के लिए हमारा है वन वॉट, ठीक है। हमने ये क्या किया है लेट किया है, ठीक है। आप भी कुछ भी कर सकते हो, वैल्यू सेम किया हमने बस सिंपली। तो आपके जो आयरन लॉस है वो कितने हो जाएंगे, आयरन लॉस आपका हो जाएगा देखो वन प्लस वन यानी कि टू वॉट, ठीक है, बिकॉज आयरन लॉस क्या होता है simply eddy current loss plus hysteresis loss. ये आपका हो गया फर्स्ट केस का, ठीक है। फर्स्ट केस में तो आपके जो लॉसेस हैं वो हमें पता चल गया कितने टू वॉट है, यानी कोर लॉस क्या फर्स्ट केस में टू वॉट। अब सेकंड केस में हमें निकालना है, तो देखो सिंस ये केस किसका आपका वी बाई एफ सेम का केस है, तो यहाँ पे क्या होगा, जो आपका एडी करंट होगा वो फ्रीक्वेंसी के प्रोपोर्शनल होगा और हिस्टेरेसिस लॉस भी फ्रीक्वेंसी के प्रोपोर्शनल होगा।
तो यहाँ पे देखो, तो जब आप सॉल्व करोगे सिंपली, ठीक है, रिलेशन तो हमें मिल गई है, ठीक है। तो देखो इनको यूज़ करते हैं। पहला रिलेशन हमारा है जो पी ई टू है वो प्रोपोर्शनल है फ्रीक्वेंसी के स्क्वायर के, ठीक है। तो इसको हम क्या लिख सकते हैं simply P E two divided by P E one equals to, ठीक है जाएगा देखो एफ टू का स्क्वायर डिवाइडेड बाय एफ वन का स्क्वायर, क्लियर है। तो मेरे को क्या चाहिए, पी ई टू की वैल्यू चाहिए, ठीक है। पी ई वन की तो वैल्यू मेरे पास है पहले से ही, तो यहाँ से पी ई टू की वैल्यू क्या आ जाएगी, P E two equals to one into ये आपका हो जाएगा देखो फोर्टी फाइव डिवाइडेड बाय फिफ्टी का स्क्वायर, क्लियर है। बिकॉज एफ टू फ्रीक्वेंसी कितनी है आपकी फोर्टी फाइव हर्ट्ज जो सेकंड केस है, ठीक है। और एफ वन कौन सी आपकी फिफ्टी हर्ट्ज जो फर्स्ट वाला केस की है, क्लियर इतना। तो यहाँ से देखो पी ई टू मेरे को कितना मिल जाएगा, P E two equals to, तो सिंपली सॉल्व करेंगे तो मेरे को मिलेगा पॉइंट एट वन, क्लियर है इतना। तो ये तो मेरा निकला एडी करंट लॉस। अब मेरे को हिस्टेरेसिस लॉस भी तो निकालना है, ठीक है। तो हिस्टेरेसिस लॉस के लिए देखो पी एच प्रोपोर्शनल होता है फ्रीक्वेंसी के, ठीक है। तो यहाँ से क्या निकल जाएगा simply P H two divided by P H one equals to F two divided by F one. तो यहाँ से अगर मैं पी एच टू निकालता हूँ तो सिंपली क्या हो जाएगा वन इंटू, ठीक है, फोर्टी फाइव डिवाइडेड बाय फिफ्टी। तो यहाँ से पी एच टू मेरा कितना निकल जाएगा, ये आपका हो जाएगा जीरो पॉइंट एट, क्लियर है इतना। अब यहाँ से देखो मेरे को अगर आयरन लॉस निकालना है यानी P I two second case के लिए, तो क्या करूँगा सिंपली इन दोनों को ऐड कर दूंगा। देखो इन दोनों को ऐड करूँगा तो क्या मिलेगा मेरे को सिंपली, ये आ जाएगा one point seven one watt, clear है। देखो फर्स्ट केस में आपका जो लॉसेस थे, ठीक है, कोर लॉस कितना था टू वॉट, सेकंड केस में कितना है वन पॉइंट सेवन वन वॉट. मेरे को क्या देखना है कि कितना ये रिड्यूस हुआ है, ठीक है, परसेंटेज में बताना है। सिंपली देखो परसेंटेज रिडक्शन क्या हो जाएगा, परसेंटेज रिडक्शन, ठीक है, ये हो जाएगा आपका सिंपली देखो P I two minus P I one divided by P I two into hundred, percentage में चाहिए इसलिए। तो ये आपका हो गया देखो वन पॉइंट सेवन वन, सॉरी ये हो गया टू, एक second, two minus one point seven one divided by two into hundred, ठीक है। तो आप सॉल्व करेंगे ये आपको मिलेगा फोर्टीन पॉइंट फाइव परसेंटेज, ठीक है। यानी कितना रिड्यूस हो गया, पहले था टू वॉट, अब हो गया वन पॉइंट सेवन वन, ठीक है। तो परसेंटेज में देखें तो कितना हुआ, फोर्टीन पॉइंट फाइव परसेंट रिड्यूस हो गया आपका कोर लॉस, क्लियर है। Single phase transformer when supplied from 220 volt 50 hertz has eddy current loss 50 watt.
If the transformer is connected to 330 volt 50 hertz the eddy current loss will be. तो देखो यहाँ पे क्या है, पहला केस इसने बोला कि आपका जब 220 वोल्ट, ठीक है, and 50 hertz supply, clear है, तो जब आप काम कर रहे हो तब आपके जो लॉसेस है कौन से वाले, एडी करंट लॉस कितने हैं, 50 वॉट, क्लियर है। और देखो सेकंड केस इसने बोला कि जब आपका 330 volt and 50 hertz frequency same है, ठीक है, फिर जब आप ऑपरेट करवा रहे हो तब आपका जो एडी करंट लॉस है, ठीक है, ये हमें बताना है, क्लियर है इतना। अब पहले यहाँ पे देखो वी बाई एफ चेक करेंगे पहले, ठीक है। लास्ट क्वेश्चन में मैंने बताया जब भी लॉसेस का क्वेश्चन हो पहला स्टेप क्या है, वी बाई एफ चेक करना होता है हमेशा। देखो इस केस में वी बाई एफ कितना होगा, देखो फर्स्ट केस में आपका वी बाई एफ होगा 220 डिवाइडेड बाय 50, ठीक है। सेकेंड केस में जो वी बाई एफ होगा वो कितना होगा, 330 डिवाइडेड बाय 50। तो यहाँ पे देख सकते हो ये दोनों वैल्यू क्या है, नॉट इक्वल, क्या सेम नहीं है, नॉट इक्वल। तो ये केस आपका किसका हो गया, simply V by F not same, ठीक है, नॉट सेम, क्लियर है। सेम के लिए रिलेशन अलग रहते हैं और जब सेम नहीं होता तब उसके लिए रिलेशन अलग रहते हैं। देखो जब आपका सेम नहीं होता तब जो रिलेशन होता है वो क्या होता है, एडी करंट तो प्रोपोर्शनल होता है आपके जो भी सप्लाई वोल्टेज है उसके स्क्वायर के, और जो आपका हिस्टेरेसिस लॉस होता है, ठीक है, वो प्रोपोर्शनल होता है आपका देखो वोल्टेज की पावर 1.6 डिवाइडेड बाय फ्रीक्वेंसी की पावर 0.6, ठीक है। यहाँ पे हमें एडी करंट निकालना है तो सिर्फ एडी करंट देखेंगे। देखो ये कितना हो जाएगा, पी ई टू, ठीक है, divided by P E one equals to V two का स्क्वायर डिवाइडेड बाय वी वन का स्क्वायर, ठीक है। यहाँ पे देखो ये जो वोल्टेज है, ठीक है, 330, ये आपका है वी टू, यहाँ पे ये जो 220 वोल्ट है ये आपका क्या है, वी वन, ठीक है। सिंपली वैल्यूज पुट करेंगे और यहाँ पे ये क्या है, ये आपका पी इक्वल टू फिफ्टी दिया है, ये आपका है पी ई वन, ठीक है, फर्स्ट केस के लिए। यहाँ से पी ई टू क्या निकल जाएगा, देखो पी ई टू आपका हो जाएगा सिंपली फिफ्टी इंटू ये आपका हो गया three thirty divided by two twenty का स्क्वायर, ठीक है। तो यहाँ से पी ई टू आपकी वैल्यू कितनी निकली, देखो सिंपली सॉल्व करेंगे इसको, ठीक है। ये आपका आ जाएगा हंड्रेड एंड ट्वेल्व पॉइंट फाइव, ठीक है, ये आपका हो गया hundred and twelve point five watt. आपका आंसर क्या हो जाएगा, देखिए बी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। यानी कि आपका ये क्या निकल गया, ये पी ई टू निकल गया आपका hundred and twelve point five watt.
In a power transformer the core loss is 50 watt at 40 hertz, ठीक है। सेकंड दिया 100 वॉट एट 60 हर्ट्ज, ठीक है। दो केस दे दिया आपको। Under the condition of same flux density, यानी कि आपको बोल दिया कि जो बी एम है ये आपका क्या है, सेम है, ठीक है। बी एम सेम है, इसका मतलब क्या है, आपका फाई एम सेम है, क्लियर है। और आपको पता है कि जो आपका फाई एम होता है ये प्रोपोर्शनल होता है आपके वोल्टेज अपॉन फ्रीक्वेंसी पे। बट अब सिंस देखो फाई एम इसने सेम दे दिया, ठीक है, तो यानी कि क्या हुआ, आपका जो वी बाई एफ है ये क्या हो गया, सेम हो गया, क्लियर है। तो पहला स्टेप मैंने यही कहा था कि वी बाई एफ हमेशा चेक करना है, तो देखो हमने वी बाई एफ चेक कर लिया कि सेम है, ठीक है। और अब देखो इसने क्या क्या बोला कि जो आयरन लॉस है पी आई, ठीक है, फर्स्ट केस में कितना दे दिया इसने, फिफ्टी वॉट दिया है, ठीक है, एट फोर्टी हर्ट्ज फ्रीक्वेंसी, ठीक है, जब आपकी फोर्टी हर्ट्ज फ्रीक्वेंसी है। सेकंड इसने दे दिया पी आई टू, ठीक है, ये हमें दे दिया इसने hundred watt at sixty hertz frequency, जब आपकी फ्रीक्वेंसी कितनी है, सिक्सटी हर्ट्ज है, क्लियर है इतना। अब देखो यहाँ पे सिंस आपका ये केस कौन सा है, वी बाई एफ सेम वाला केस है, ठीक है, वी बाई एफ सेम है, ठीक है। तो इस केस में जो रिलेशन रहता है वो क्या रहता है सिंपली, तो पी ई, ठीक है, ये तो प्रोपोर्शनल रहता है फ्रीक्वेंसी के स्क्वायर के, ठीक है, और जो हिस्टेरेसिस लॉस रहता है पी एच, ये प्रोपोर्शनल रहता है फ्रीक्वेंसी के, ठीक है। तो यहाँ से अगर मैं आयरन लॉस निकालता हूँ पी आई, ठीक है, आयरन लॉस और कोर लॉस एक ही चीज़ है, यहाँ से निकालता हूँ तो ये क्या होगा simply P E plus P H, ठीक है। यहाँ पे ये क्या हो जाएगा, देखो iron loss equals to A F square plus B F, ये ए और बी सिंपली कांस्टेंट है, यहाँ पे इस प्रोपोर्शनल साइन को हटाने के लिए मैंने कांस्टेंट लगाया, ठीक है। तो ये मेरा हो गया फॉर्मूला, क्लियर है इतना। अब देखो मेरे को क्या बोला कि मेरे को कोर लॉस निकालो इस फिफ्टी हर्ट्ज फ्रीक्वेंसी पे, तो मेरे को सिंपली क्या करना है, इस एफ की जगह क्या रखना है, फिफ्टी हर्ट्ज निकालना है, एफ की जगह मेरे को फिफ्टी हर्ट्ज रखना है, ठीक है, रख के पी आई निकालना है। तो इसके लिए मेरे को ए और बी की वैल्यू चाहिएगी, वो मेरे को कहाँ से मिलेगी, इन दो केसेस से, ठीक है, फर्स्ट और सेकंड केस से। देखो उसको समझते कैसे मिलेगी। देखो आपका जो फर्स्ट केस है, ठीक है, इसमें देखो आयरन लॉस दे दिया फिफ्टी वॉट, तो आयरन लॉस की ये वाली इक्वेशन यूज़ करते हैं सिंपली। देखो fifty watt equals to A, ठीक है, फ्रीक्वेंसी कितनी दे दी, फोर्टी हर्ट्ज, तो फोर्टी का स्क्वायर प्लस बी फोर्टी, क्लियर है इतना। तो यहाँ पे ये कितना हो जाएगा, देखो फिफ्टी इक्वल्स टू ये आपको मिल जाएगा फोर्टी का स्क्वायर यानी सिक्सटी सिक्सटीन हंड्रेड ए, ठीक है, प्लस ये हो गया फोर्टी बी, क्लियर है। ये आपकी हो गई एक इक्वेशन, ठीक है, कोई डाउट नहीं। देखो जो दूसरा केस है, ठीक है, उससे भी एक इक्वेशन निकाल सकते हो इजीली। दूसरे इक्वेशन से देखो हो जाएगी हंड्रेड इक्वल्स टू ये आपका हो जाएगा ए सी का स्क्वायर प्लस सिक्सटी बी, ठीक है। इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करते हैं, हो गया हंड्रेड, ये आपका हो जाएगा थर्टी सिक्स हंड्रेड ए प्लस आपका हो गया सिक्सटी बी। तो ये मेरी हो गई सेकेंड इक्वेशन, ठीक है। अब देखो दो इक्वेशन है आपका और इसमें दो अननोन है, सिंपल मैथमेटिक्स है, आप इजीली सॉल्व कर सकते हो। देखो आपकी जो दो इक्वेशन है यानी फ्रॉम फर्स्ट एंड सेकंड, ठीक है, फर्स्ट और सेकंड इक्वेशन जो है इन दोनों को जब आप सॉल्व करोगे तब आपको जो वैल्यू मिलेगी, ठीक है, देखो ए की वैल्यू तो आपको मिल जाएगी सिंपली zero point zero two zero eight, ठीक है। तो ये तो आपकी हो गई ए की वैल्यू। अब क्या करना है, इस ए की वैल्यू को किसी भी एक इक्वेशन में पुट कर लेना, ठीक है, और जैसे ही पुट करोगे आपको बी की वैल्यू मिल जाएगी, ठीक है। तो देखो बी की जो वैल्यू आएगी ये आपको मिलेगी ज़ीरो पॉइंट फोर वन एट, ठीक है। सिंपल मैथमेटिक्स से मैं करवा नहीं रहा, फालतू कैलकुलेशन वगैरह करनी पड़ेगी, ठीक है, और टाइम भी ज़्यादा आपका वेस्ट हो जाएगा। ए और बी की वैल्यू निकल गई, ठीक है। अब मेरे को देखो थर्ड स्टेप पे आते हैं, ठीक है। थर्ड स्टेप आपका क्या है कि लॉसेस निकालो फिफ्टी हर्ट्ज़ पे। मेरे को करना है P I at fifty hertz, clear है। तो मैं सिंपली क्या करूँगा, P I equals to A, frequency की जगह रख देता हूँ फिफ्टी हर्ट्ज़ का square plus B fifty hertz, clear है। अब ए और बी की वैल्यू मैंने देखो फर्स्ट और सेकंड केस से निकाल दी, सिंपली इनको पुट करता हूँ। देखो ये हो जाएगा मेरा zero point zero two zero eight, देखो फिफ्टी का स्क्वायर होता है आपका ट्वेंटी फाइव हंड्रेड, ये हो गया ट्वेंटी फाइव हंड्रेड, ठीक है, प्लस हो गया फिफ्टी, बी की वैल्यू है ज़ीरो पॉइंट फोर वन एट, ठीक है। तो यहाँ से मेरा ये जो लॉस आया आयरन लॉस या फिर कोर लॉस, ये आपका मिल जाएगा आपको सेवेंटी टू पॉइंट नाइन। अगर आप अप्रॉक्सीमेट वैल्यू लिखते हो तो ये हो गया सेवेंटी थ्री वॉट, क्लियर है। तो आपका देखो आंसर क्या हो जाएगा इसका, ये आपका हो गया B option correct answer, clear है। In a normal operation of a 400 volt 50 hertz transformer the total iron loss is 2500 watt. When the supply voltage and frequency are reduced to 200 volt and 25 hertz respectively, the corresponding loss is 850 watt. The eddy current loss at normal voltage. आपको सिर्फ क्या पूछा है, एक एडी करंट लॉस ही पूछा है, ठीक है ना। हमें पूरा कोर लॉस नहीं निकालना, सिर्फ एडी करंट लॉस निकालना है। तो यहाँ पे देखो समझो, पहला केस आपका था जब आपने 400 वोल्ट और 50 हर्ट्ज से इस ट्रांसफार्मर को जब आप ऑपरेट कर रहे हो, ठीक है। तो इस केस में इसने बोला कि जो आपके लॉसेस है, ठीक है, यानी पी आई कितने दे दिए इसने, 2500 वॉट, क्लियर है, यही दिए। अब दूसरा केस इसने बोला कि सिंपली आपने क्या किया, 200 watt and 25 hertz frequency कर दी, ठीक है। इस केस में आपके जो लॉसेस है इसने दिए दिए ये आपके हो गए 850 वॉट।
तो हम लिख लेते हैं पी आई वन, इसको लिख लेते हैं पी आई टू, ठीक है, सेम रहेगा वरना। देखो यहाँ पे क्या ये, यहाँ पे simply V by F ratio निकाल दो, ठीक है। पहला स्टेप मैंने यही बताया हर बार, V by F ratio check करें। तो देखो फर्स्ट केस जो है, ठीक है, इस केस में वी बाई एफ कितना आपका फोर हंड्रेड डिवाइडेड बाय फिफ्टी यानी कि एट, ठीक है। सेकेंड केस में देखो वी बाई एफ चेक करते हैं तो ये है आपका two hundred divided by twenty five, ये भी क्या है आपका एट, तो दोनों सेम आ रहे हैं, यानी कि ये केस किसका हो गया आपका वी बाई एफ सेम वाला, ठीक है, वी बाई एफ सेम है इस केस में। तो देखो जब आपका वी बाई एफ सेम होता है तब जो रिलेशन बताया मैंने देखो, ठीक है, ऑलरेडी बहुत बार बता चुका हूँ, क्या होता है एडी करंट होता है आपका फ्रीक्वेंसी के स्क्वायर के प्रोपोर्शनल, और जो हिस्टेरेसिस लॉस होता है वो प्रोपोर्शनल होता है फ्रीक्वेंसी के, ठीक है, सिंपल ये रिलेशन रहता है। बट हमें यहाँ पे निकालना है सिंपल एडी करंट, क्लियर है। तो देखो जो इक्वेशंस होगी, इक्वेशन बनाएंगे हम दो, ठीक है। तो यहाँ से जब आप इक्वेशन लिखते हो, जैसे लास्ट क्वेश्चन में मैं बताई थी, क्या होती है ए एफ का स्क्वायर प्लस बी एफ, ठीक है, ये इक्वेशन मैंने लिखवाई थी लास्ट क्वेश्चन में। यहाँ पे भी आपके दो केस हैं, ठीक है, फर्स्ट 400 वोल्ट वाला, सेकंड 200 वोल्ट वाला। देखो फर्स्ट केस के अकॉर्डिंग अगर मैं इक्वेशन लिखूंगा तो क्या बनेगी, सिंपल देखो 2500, ठीक है, equals to A then frequency का स्क्वायर यानी कि 50 हर्ट्ज है, प्लस ये हो जाएगा बी इंटू फिफ्टी, क्लियर है। तो थोड़ा सिंप्लीफाई करते हैं, ये आपको हो जाएगा देखो 2500 इक्वल्स टू ये आपका आ जाएगा देखो 2500 ए प्लस फिफ्टी बी, ठीक है। ये तो मेरी निकल गई एक इक्वेशन फर्स्ट केस से, ठीक है। जो देखो मेरे पास सेकंड केस भी तो दिया है किसने, तो सेकंड केस के इक्वेशन क्या बन जाएगी देखो, ये आपकी हो जाएगी 850 watt equals to A, frequency क्या है इस केस में 25 हर्ट्ज, 25 का स्क्वायर प्लस आपका ये हो जाएगा बी इंटू ट्वेंटी फाइव, क्लियर है। तो थोड़ा सिंप्लीफाई करते हैं, क्योंकि eight fifty equals to twenty five का स्क्वायर करेंगे तो क्या हो जाएगा ये सिक्स ट्वेंटी फाइव, ठीक है, ट्वेंटी फाइव इंटू ट्वेंटी फाइव, तो ये आपको हो जाएगा सिक्स ट्वेंटी फाइव ए, ठीक है, प्लस ट्वेंटी फाइव बी। तो ये मेरी आ गई सेकेंड इक्वेशन, ठीक है, इतना क्लियर है। दो केस थे मेरे पास, दोनों केस से एक एक इक्वेशन सिंपली मैंने लिख ली, ठीक है। अब देखो from equation one and two, from equation one and two, ठीक है, मैंने सिंपली वैल्यू निकाल दी ए की, ठीक है, ये मेरे को वैल्यू मिल गई जीरो पॉइंट सिक्स फोर। अब मैं बी की वैल्यू नहीं निकालूंगा, ठीक है, बिकॉज मेरे को ज़रूरत नहीं है, फालतू टाइम वेस्ट करने से फ़ायदा क्या। देखो सिंपली क्या करना है, आप ए की वैल्यू निकालना सिर्फ। अब देखो हमें निकालना है एडी करंट लॉस यानी पी ई, तो पी ई का सिंपली फॉर्मूला क्या रहता है, ए फ्रीक्वेंसी का स्क्वायर। क्लियर है। अब देखो यहाँ पे इसने क्वेश्चन में मेंशन भी किया है कि हमें एडी करंट लॉस कब निकालना है, नॉर्मल वोल्टेज पे। आपका नॉर्मल वोल्टेज कौन सा है, 400 वोल्ट, ठीक है। नॉर्मल वोल्टेज पे आपकी फ्रीक्वेंसी कितनी है, 50 हर्ट्ज। तो यहाँ पे एफ की वैल्यू क्या रखेंगे, 50 हर्ट्ज। यहाँ से देखो एडी करंट लॉस क्या होगा, पी इक्वल्स टू ए की वैल्यू 0.64, ठीक है, मल्टीप्लाई सिंपली 50 का स्क्वायर। क्लियर है। तो ये आपको मिल जाएगा eddy current loss 1600 watt. Clear है इतना। तो यहाँ से देखो एक और चीज़ समझ में आई, आपका जो फर्स्ट केस था ना, फर्स्ट केस में इसने लॉस कितने दिए थे, 2500 वॉट दिए थे, यानी इस 2500 में से 1600 तो आपके क्या है, एडी करंट लॉस, और हिस्टेरिसिस लॉस कितने हो जाएंगे, जो बचे हुए लॉस कौन से हो गए, हिस्टेरिसिस लॉस, तो कितने बचे ये आपके 900। क्लियर है। तो हिस्टेरिसिस पूछा होता तो हिस्टेरिसिस भी हम इजीली निकाल सकते हैं, कोई डाउट नहीं आता, आंसर हो जाएगा सी। तो देखो अगला क्वेश्चन देखते हैं। In a transformer the core loss is hundred watt at forty hertz. तो इसमें भी देखो ये आपका एक केस हो गया, ठीक है। दूसरा इसने दिया seventy two watt at thirty seven hertz, यहाँ पे थर्टी सेवन नहीं थर्टी है, ठीक है ना। Then eddy current and hysteresis loss at fifty hertz, पूछा कितने पे, 50 हर्ट्ज पे। तो पहले दो केसेस हैं, ठीक है, तो दोनों केसेस के अकॉर्डिंग देखो लिखते हैं। देखो फर्स्ट केस में लेट्स से अज्यूम करते हैं पी आई वन है, ठीक है। आई वन इसने हमें दिया है हंड्रेड वॉट, क्लियर है। हंड्रेड वॉट कब दिया है, एट फोर्टी हर्ट्ज, क्लियर है। और जो आई टू होगा पी आई टू, ये इसने दे दिया हमें seventy two watt at thirty hertz, clear है इतना। अब देखो यहाँ पे हमें सिंपली पहले दो इक्वेशन बनानी पड़ेगी, ठीक है ना। तो देखो अगर इस केस के लिए, ठीक है, एंड इस केस के लिए, दोनों के लिए अगर इक्वेशन में लिखूंगा तो क्या होगी, देखो इसके लिए हो जाएगी simply hundred equals to A forty का स्क्वायर, ठीक है। ऑलरेडी मैं देखो तीन चार क्वेश्चन करवा चुका हूँ ऐसे, ये हो जाएगा बी फोर्टी, क्लियर है। ये मेरी हो जाएगी फर्स्ट इक्वेशन, सेकंड बन जाएगी मेरी देखो seventy two equals to A, यहाँ पे हो गया ये थर्टी का स्क्वायर प्लस बी, ये आपका हो गया थर्टी, क्लियर है। ये मेरी हो गई सेकंड इक्वेशन, ठीक है। तो देखो from first and second, from first and second, ठीक है, दो इक्वेशन आपके पास, सिंपल मैथमेटिक्स करिएंगे, ठीक है, सिंपल ए और बी की वैल्यू निकालेंगे। देखो जब फर्स्ट और इक्वेशन को सॉल्व करोगे, ए की वैल्यू आपको मिल गई जीरो पॉइंट जीरो वन और जो बी है की वैल्यू आपको मिलेगी टू पॉइंट वन, ठीक है। इजीली आप निकाल सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए इसमें आपको।
तो देखो ए और बी की वैल्यू निकल गई। अब हमें सिंपल क्या निकालना है, लॉसेस निकालना है। अब देखो जो आपकी नॉर्मल आप इक्वेशन की बात करते हो, ठीक है, वो क्या लिखते हो उसको, P I equals to A F का स्क्वायर प्लस बी एफ, यही तो आप लिखते हो। तो अब देखो यहाँ पे कि आपको पूछा का है, इसने पूछा है 50 हर्ट्ज फ्रीक्वेंसी पे निकालने को, तो यानी फ्रीक्वेंसी की वैल्यू क्या रखोगे, 50। देखो सिंपली इसको सॉल्व करेंगे तो क्या होगा, ए की वैल्यू है 0.01, क्लियर है, एंड आपकी फ्रीक्वेंसी 50 हर्ट्ज, ठीक है, प्लस ये आपका हो गया बी की वैल्यू 2.1 और फ्रीक्वेंसी है 50, क्लियर। तो इसको सॉल्व करेंगे तो आपको कितना मिलेगा, 25 वॉट प्लस ये आपका हो जाएगा 105 वॉट। तो आपकी जो ये वाली वैल्यू है ये आपको किसको डिनोट करती है, एडी करंट लॉस को, ठीक है, यानी पीई। और ये वाला किसको डिनोट करता है, हिस्टेरेसिस लॉस को, यानी पी एच। तो इसमें सेपरेट पूछे तो आंसर क्या हो जाएगा, 25 watt and 105 watt. Total पूछा होता है तो दोनों को ऐड कर लेते हैं। ये ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर है। For a single phase two winding transformer the supply frequency and voltage are both increase by ten percent, यानी आपने क्या किया, वोल्टेज और फ्रीक्वेंसी दोनों को ही 10% इंक्रीज कर दिया। The percentage change in hysteresis loss and eddy current loss, ठीक है, दोनों में बताना है क्या परसेंटेज चेंज होगा। क्लियर है इतना? तो पहला स्टेप वही वी बाई एफ चेक करना होता है। तो देखो अज्यूम करते हैं हम, ठीक है, मान लेते हैं कि वोल्टेज था पहले 100 वोल्ट, ठीक है, और जो फ्रीक्वेंसी थी ये आपकी थी 100 हर्ट्ज। क्लियर है? इस केस में आपका जो वी बाई एफ हुआ, वी बाई एफ आपका क्या होगा, 100 बाय 100, यानी कि 1 मिला वी बाई एफ। क्लियर है इतना? ठीक है, ये आपका हो गया फर्स्ट केस। अब देखो सेकंड केस में आपने क्या किया, 10% दोनों को ही बढ़ा दिया, यानी 10% सिंपली हमें इंक्रीज़ करना है, ठीक है, दोनों वैल्यूज़ को, वोल्टेज को भी और फ्रीक्वेंसी को भी। तो देखो इनिशियली आपका वोल्टेज था वी, ठीक है, सेकेंड इनिशियली आपका वोल्टेज था 100, ठीक है, इसको 10% बढ़ाने के बाद ये कितना हो जाएगा आपका 110, ठीक है। इनिशियली आपकी फ्रीक्वेंसी थी 100 हर्ट्ज, 10% बढ़ाने के बाद कितनी हो जाएगी ये 110। इन दोनों से अगर आप वी बाई एफ निकालते हो तो कितना आएगा, 110 डिवाइडेड बाय 110, यानी कि 1। तो जब देखो जब आपने 10% नहीं बढ़ाया तब आपकी वी बाई एफ थी वैल्यू 1, जब 10% दोनों भी बढ़ा दिए तभी वी बाई एफ की वैल्यू कितनी आई 1। तो केस कौन सा हुआ ये वी बाई एफ सेम वाला, ठीक है, यानी कि इस क्वेश्चन में केस क्या चल रहा है ये वी बाई एफ सेम वाला, ठीक है। वी बाई एफ जब सेम होता है तब जो रिलेशन होते हैं, तो देखो एडी करंट का रिलेशन रहता है एफ स्क्वायर, ठीक है, और जो हिस्टेरेसिस का रिलेशन रहता है वो रहता है एफ। क्लियर है इतना? अब देखो यहाँ पे सिंपली आप फ्रीक्वेंसी को क्या कर रहे हो, टेन परसेंट इंक्रीज कर रहे हो। यहाँ पे देखो ये जो फ्रीक्वेंसी है ये आप अगर टेन परसेंट बढ़ा रहे हो तो यहाँ पे जो हिस्टेरेसिस लॉस होंगे ये भी आपके सिंपली टेन परसेंट बढ़ जाएंगे, बिकॉज देखो दोनों किसमें एक डायरेक्ट रिलेशन में, ठीक है, कोई पावर वगैरह है नहीं यहाँ पे, तो डायरेक्ट बता सकते हो कि फ्रीक्वेंसी को टेन परसेंट बढ़ाओगे तो हिस्टेरेसिस लॉस भी टेन परसेंट बढ़ेंगे, ठीक है। तो ये तो हो गया क्लियर जो आपके हिस्टेरेसिस लॉस है पी एच, ये आपके सिंपली टेन परसेंट इंक्रीज हो जाएंगे। क्लियर है इतना? अब देखो दूसरा देखते हैं एडी करंट लॉस, ठीक है। तो इसका रिलेशन हमें पता है ये होता है एफ स्क्वायर का, ठीक है। तो देखो इसकी सीधी शॉर्टकट ट्रिक होती है, जितने भी आपके रिलेशन वाले होते हैं ना, परसेंटेज रिलेशन वाले, ठीक है, उसमें इंक्रीज डिक्रीज बताना हो तो उसके लिए एक शॉर्टकट ट्रिक होती है। अगर उस वो आपको सीखनी है तो उसके लिए आप मेरी परसेंटेज कॉन्सेप्ट वाली वीडियो देख सकते हो, ठीक है। उसमें मैंने लॉसेस के जितने भी क्वेश्चन है ट्रांसफार्मर के वो सारे उस ट्रिक से करवाए, तो आपको अच्छे से समझ में भी आ जाएगा। क्लियर है? तो यहाँ पे देखो सिंपली कैसे निकालते हैं, देखो इसमें percentage change, percentage change equals to simply देखो यहाँ पे ये क्या है, रिलेशन कैसा है आपका, स्क्वायर वाला रिलेशन है। तो यहाँ पे सिंपली करेंगे एन स्क्वायर माइनस वन, ठीक है, इंटू हंड्रेड। क्लियर है? अब देखो अगर मेरे पास रिलेशन कुछ इस टाइप का होता है, जैसे P proportional to one by F, इसके लिए अगर मैं परसेंटेज चेंज का फॉर्मूला लिखता ना, उस टाइम मैं लिखता one by N minus one, ठीक है। अगर यहाँ पे फ्रीक्वेंसी का स्क्वायर होता तो यहाँ पे ये एन का स्क्वायर आ जाता, ठीक है। सिंपल ऐसे ये फॉर्मूला बनाना है। क्लियर है यहाँ तक? अब देखो यहाँ पे सिंपली मेरे को एन की वैल्यू लिखनी है। एन की वैल्यू क्या होती है, सिंपली देखो वन, ठीक है, प्लस माइनस जो भी परसेंटेज आपको गिवन है। क्लियर है? यहाँ पे देखो प्लस साइन तब यूज़ करना है जब जो आपको परसेंटेज दिया ना वो इंक्रीज है। क्लियर है? और माइनस तब यूज़ करना है आपको जब जो परसेंटेज दिया है वो डिक्रीज है, ठीक है, जब आप डिक्रीज कर रहे हो। इस केस में एन की वैल्यू क्या हो जाएगी, देखो N equals to one, percentage इसने क्या बोला टेन परसेंट बढ़ा रहे, तो ये हो गया प्लस टेन परसेंट, ठीक है। टेन परसेंट का मतलब क्या हो गया पॉइंट वन, यानी ये वैल्यू हो गई वन पॉइंट वन, ठीक है। ये वैल्यू सिंपली यहाँ पे रख सकते हो, तो परसेंटेज चेंज कितना हो जाएगा, देखो परसेंटेज चेंज, परसेंटेज चेंज ये आपको हो जाएगा देखो वन पॉइंट वन का स्क्वायर, वन पॉइंट वन का स्क्वायर माइनस वन, ठीक है, इंटू हंड्रेड।
ये आपको कितना मिलेगा सिंपली, तो सॉल्व करना, ये आपको मिलेगा ट्वेंटी वन परसेंट। यानी कि क्या हुआ इसका मतलब, जो आपका एडी करंट लॉस है ये आपका ट्वेंटी वन परसेंट इंक्रीज होगा। क्लियर है, अगर आप टेन परसेंट फ्रीक्वेंसी और वोल्टेज दोनों को इंक्रीज करते हो तो यानी आपका आंसर क्या होगा, टेन एंड ट्वेंटी वन। यहाँ पे देखो मिस्टेक मत कर देना, सी वाला ऑप्शन में देखो ट्वेंटी वन एंड ट्वेंटी है, ट्वेंटी वन और टेन है, ठीक है। बट यहाँ पे देखो पहले पूछा है हिस्टेरेसिस का, फिर पूछा है एडी करंट का, तो पहले हिस्टेरेसिस का हम जवाब देंगे फिर एडी करंट का जवाब देंगे। क्लियर है, तो पहले टेन फिर twenty one. The hysteresis and eddy current loss of a single phase transformer working on 200 volt 50 hertz, ठीक है, इतने पे काम कर रहा है। तो आपके लॉसेस है एक तो हिस्टेरेसिस पी एच और eddy current P E. The percentage decrease in this losses when operated on 120 volt 40 hertz. तो देखो पहले यहाँ पे वी बाई एफ चेक करना होता है, ठीक है। पहले देखो आप ऑपरेट करा रहे हो 200 वोल्ट एंड 50 हर्ट्ज पे, तो ये कितना आएगा आपका, ये हो गया आपका फोर, ठीक है, ये आपका होगा फोर। क्लियर है। अब देखो दूसरे केस में आप क्या कर रहे हो, तो जब आप ऑपरेट करवा रहे हो 160 वोल्ट डिवाइडेड बाय 40 हर्ट्ज, ये भी आपका कितना आएगा फोर। यानी कि इन दोनों को देख के पता क्या चला आपको कि आपका ये केस किसका है, वी बाई एफ सेम वाला केस है, ठीक है, V by F same. Clear है इतना। अब देखो जब आपका वी बाई एफ सेम होता है तब आपको रिलेशन तो पता ही है, पी का क्या रिलेशन रहता है, एफ स्क्वायर के प्रोपोर्शनल, और जो हिस्टेरेसिस लॉस होता है पी एच, ये आपका सिंपली फ्रीक्वेंसी के प्रोपोर्शनल होता है। यहाँ तो कोई डाउट नहीं है। अब देखो यहाँ पे एक बार समझना ध्यान से, पहले वोल्ट था ट्वेंटी सॉरी टू हंड्रेड वोल्ट, ठीक है, तो आपने चेंज किया वन सिक्सटी वोल्ट में, ठीक है, एंड फ्रीक्वेंसी आपकी थी फिफ्टी हर्ट्ज, को आपने कम करके कर दिया फोर्टी हर्ट्ज। क्लियर है। तो यहाँ पे जब आप देखते हो परसेंटेज में, तो आपने क्या किया है, वोल्टेज को तो ट्वेंटी परसेंट डिक्रीज़ कर दिया, क्लियर है, और फ्रीक्वेंसी को भी आपने ट्वेंटी परसेंट डिक्रीज़ कर दिया। यहाँ तो कोई डाउट नहीं है, सिंपल देख के बता सकते हो कितने परसेंटेज में आपने डिक्रीज़ किया है, ठीक है। तो देखो इतना आपने डिक्रीज़ कर लिया। हमें पता है कि जो आपका हिस्टेरेसिस लॉस होता है यानी पी एच, ये तो डायरेक्ट रिलेशन में होता है फ्रीक्वेंसी के साथ, बिकॉज वी बाई एफ वाला सेम वाला केस है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, फ्रीक्वेंसी ट्वेंटी परसेंट डिक्रीज हो रही है, ठीक है, तो आपका हिस्टेरेसिस लॉस भी क्या होगा, ट्वेंटी परसेंट डिक्रीज होगा, ठीक है। तो हमें हिस्टेरेसिस लॉस तो पता चल गया कि ट्वेंटी परसेंट डिक्रीज होगा, ठीक है। अब हमें क्या निकालना है, एडी करंट के लिए निकालना है, क्लियर है। तो देखो एडी करंट के लिए कैसे निकालेंगे, सिंपली देखो एडी करंट लॉस का क्या रिलेशन है, P E proportional to F का स्क्वायर, ठीक है। देखो लास्ट क्वेश्चन में जो बताया वही करते हैं सिंपली, ठीक है। Percentage change equals to one minus N square into hundred, ठीक है। यहाँ पे देखो आप एन स्क्वायर माइनस वन भी कर सकते हो, वन माइनस एन स्क्वायर भी कर सकते हो। एट द एंड यहाँ पे जो वैल्यू आपको लानी है ना वो पॉजिटिव में मिलनी चाहिए, ठीक है। उस हिसाब से आप फॉर्मूले को आगे पीछे करोगे। तो यहाँ पे देखो इस केस में एन की वैल्यू क्या होगी, वन, ठीक है। यहाँ पे क्या हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है, तो डिक्रीज के केस में क्या आएगा साइन, नेगेटिव। कितने परसेंट डिक्रीज हो रहा है, ट्वेंटी परसेंट। एन की वैल्यू कितनी हो जाएगी, वन माइनस ज़ीरो पॉइंट टू यानी कि ज़ीरो पॉइंट एट। क्लियर है। तो यहाँ पे वैल्यू रखते देखो, परसेंटेज चेंज इक्वल्स टू यहाँ पे देखो ये हो जाएगा वन माइनस ज़ीरो पॉइंट एट का स्क्वायर, ठीक है, इंटू हंड्रेड, ये आपको मिल जाएगा थर्टी सिक्स परसेंट। यानी कि आपका जो हिस्टेरेसिस लॉस है ये तो आपका होगा ट्वेंटी परसेंट रिड्यूस, और जो आपका एडी करंट लॉस है पी ई, ठीक है, ये आपका होगा थर्टी सिक्स परसेंट रिड्यूस। क्लियर है। तो पहले इसमें देखो पहले किसके लिए पूछा है, ठीक है, उसके अकॉर्डिंग हम आंसर देंगे। तो पहले इसने पूछा है देखो हिस्टेरेसिस के लिए, ठीक है, फिर एडी के लिए। तो हिस्टेरेसिस ट्वेंटी, एडी थर्टी सिक्स, यानी बी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर है। क्लियर है। अगर ये आपकी शॉर्टकट ट्रिक आपको समझ में नहीं आई तो इसके लिए मेरी आप परसेंटेज कॉन्सेप्ट वाली वीडियो देख सकते हो, ठीक है, उसमें मैंने और डिटेल में ये चीज़ आपको समझा रखी है। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, on no load phasor diagram of a transformer the core loss component of the current remains in phase with. आपको क्या बोला देखो, नो लोड फेजर डायग्राम, ठीक है ना, यानी जब आपका कोई भी लोड नहीं है, तो जब आपका लोड नहीं होता तो आप जब इसका सर्किट बनाते हो, ठीक है, ट्रांसफार्मर का, तो देखो कुछ इस टाइप का होता है, ये प्राइमरी वाइंडिंग, ठीक है, देन यहाँ पे आपका ये कोर का सर्किट होता है, ये कोर का आपका रेजिस्टेंस, ठीक है, ये कोर का रिएक्टेंस, ठीक है। यहाँ पे यहाँ पे देखो ये आपका करंट होता है आई नॉट, ये आई डब्ल्यू, ये होता है आपका I am, ठीक है, ये आपका आर डब्ल्यू रेजिस्टेंस, ये X M magnetizing current, magnetizing reactance, ये आपका V one primary voltage. Clear है इतना। अब देखो आपका क्या रहता है इसमें, देखो सिंपली पहले हम बनाते हैं फ्लक्स को, ठीक है। आपने ई एम एफ इक्वेशन पढ़ी होगी ट्रांसफार्मर की, ठीक है, तो ई एम एफ इक्वेशन में आपने पढ़ा होगा कि जो वोल्टेज होता है, ठीक है, प्राइमरी वोल्टेज, वो फ्लक्स से 90 डिग्री आगे होता है। ये आपका हो गया प्राइमरी वोल्टेज वी वन, तो ये वी वन हो गया, ये फ्लक्स हो गया, इतना क्लियर है आपका। अब देखो यहाँ पे ये करंट कौन सा है, ये वाला I am, ठीक है, ये किसके थ्रू फ्लो हो रहा है, इंडक्टर के थ्रू फ्लो हो रहा है। तो इंडक्टर में करंट हमेशा क्या करेगा, 90 डिग्री लैग करेगा वोल्टेज से। तो वोल्टेज ये रहा, तो इससे 90 डिग्री लैग करवा देते हैं हम, ठीक है, यानी कि ये हमारा हो गया 90 डिग्री लैग हो गया, ठीक है। अब देखो ये क्या करंट है, आई डब्ल्यू, ठीक है, ये आपका होता है कोर लॉस कंपोनेंट, क्लियर है। तो ये देखो यहाँ से जो करंट फ्लो होगा वो वाला करंट और ये वोल्टेज ये सेम फेज में रहेंगे, बिकॉज रेजिस्टेंस में आपका कोई भी फेज डिफरेंस नहीं रहता, ठीक है। तो ये हो गया आपका सेम फेज में आई डब्ल्यू, ठीक है। तो रिजल्टेंट देखो ये क्या हो जाएगा, ये आपका रिजल्टेंट हो जाएगा आई नॉट, क्लियर है। यहाँ पे ये जो सिंस नो लोड की बात है, ठीक है, तो हम लिखते हैं आई नॉट, ठीक है। तो यहाँ पे देखो जो करंट है, ठीक है, समझते हैं इसको अच्छे से। देखो आई नॉट करंट ये आपका होता है दो से बना हुआ, ठीक है, एक होता है आई डब्ल्यू, एक होता है I am, यानी मैग्नेटाइजिंग करंट। तो आपका I W होता है, ये आपका रहता है in phase, in phase with V one, जो भी आपका प्राइमरी वोल्टेज है उसके साथ फेज में रहता है, ठीक है। ये आपका मैग्नेटाइजिंग करंट है, ये आपका किसके साथ रहता है, इन फेज विथ फ्लक्स, ठीक है, जो भी आपका फ्लक्स है उसके साथ फेज में रहता है, ठीक है। या फिर तो ये लिखेंगे, या फिर क्या लिखेंगे, इन क्वाड्रेचर, ठीक है, क्वाड्रेचर विथ वी वन, यानी मतलब क्या है कि वी वन के साथ 90 डिग्री लैग में रहता है, ठीक है। तो ये भी आपका हो सकता है। तो इसमें देखो इसमें बोला core loss component, core loss कौन सा होता है, ये वाला, ठीक है, I W into R W, ठीक है, ये आपका कोर लॉस हो जाएगा। तो यहाँ पे देखो सिंपली किस में रहेगा, ये प्राइमरी वोल्टेज के साथ फेज में रहेगा। In the transformer core third and fifth harmonic component of fluxes are ten percent and four percent of the fundamental flux. The third and fifth harmonic induced EMF in the winding in terms of fundamental induced EMF are respectively. तो देखो यहाँ पे पहले एक बार हार्मिक हार्मोनिक्स क्या होता है वो मैं आपको समझाता हूँ, ठीक है। देखो लेट्स आपका कोई ईएमएफ इंड्यूस है, ठीक है, उस ईएमएफ इंड्यूस जो हुआ है आपका, ठीक है, उसकी जो वेव फॉर्म है वो इस टाइप के, देखो ये वेव फॉर्म है, ठीक है, ईएमएफ इंड्यूस हुआ आपका। तो यहाँ पे देखो ये आपका कंप्लीट क्या होता है, एक टाइम पीरियड होता है, ठीक है। तो देखो अगर मैं है ना ऐसे आपको देखो एक दो तीन कितने हो गए, देखो ये एक आपकी हो गई वेव, ठीक है, यहाँ से पूरी ये एक हो गई, देन यहाँ से आपकी ये एक और हो गई, ठीक है। देन मैं क्या करता हूँ ये ये एक और बना दी, ठीक है, टोटल कितनी बना दी, तीन, यानी कि इस पूरे वेव फॉर्म के इस पूरे वेव फॉर्म के टाइम पीरियड में मैंने टोटल तीन और वेव फॉर्म बनाई है ना छोटी छोटी, तो जो छोटी छोटी बनाई ना ये आपकी है third harmonics, third harmonics, clear है। तो इसकी वजह से क्या होता है, ठीक है, जो रिजल्टेंट आपका होगा ना ईएमएफ, वो आपका सिंपली डिस्टॉर्शन।
हो जाएगा उसमें, ठीक है। कुछ इस टाइप का आपको रिजल्टेंट ईएमएफ मिलेगा, क्लियर। प्योर साइनोसॉइडल नहीं मिल रहा, हमें डिस्टॉर्शन मिल रहा है इसमें, क्लियर है। तो हार्मोनिक्स सिंपल भाषा में बोले तो क्या होता है, डिस्टॉर्शन फ्रॉम साइनोसॉइडल वेव। जो भी आपकी साइनोसॉइडल वेव है उसमें जो डिस्टॉर्शन आता है ना वो आपका हार्मोनिक्स होता है, ठीक है। तो अगर मैं थर्ड हार्मोनिक बोलता हूँ इसका मतलब है कि आपके एक कंप्लीट वेव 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 फॉर्म में, यानी आपका कंप्लीट टाइम पीरियड में टोटल तीन वेव्स बनेगी, ठीक है, छोटी छोटी। देखो इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग अगर चलते हैं तो देखो आपका पहला बोला थर्ड हार्मोनिक, तो देखो थर्ड हार्मोनिक में आपकी फ्रीक्वेंसी क्या हो जाएगी, यानी जो एफ थ्री है कितना हो जाता है, थ्री टाइम्स हो जाता है। तो यहाँ पे देखो मैंने ऑलरेडी वेव से समझा दिया, ठीक है, फ्रीक्वेंसी तीन गुना हो जाती है। क्या क्लियर है? आपकी जो एफ है ना यहाँ पे, ये एफ, ये आपकी क्या है, फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी, ठीक है ना, फंडामेंटल फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी, क्लियर है इतना। अब देखो यहाँ पे नॉर्मली आप जब ईएमएफ की बात करते हो, ठीक है, जो आपका ईएमएफ इंड्यूस होता है ना ट्रांसफार्मर में, वो सिंपली क्या होता है, प्रोपोर्शनल होता है आपका आई एम के और फ्रीक्वेंसी के, ठीक है। अभी फिलहाल ये दोनों क्या है, बेसिकली इसमें ये जितने भी पैरामीटर लिखे ना मैंने, ये प्रोपोर्शनल टू फाई एम और एफ, ये सारी चीज़ें क्या आपकी फंडामेंटल कंपोनेंट्स है ये सारे, ठीक है ना, फंडामेंटल कंपोनेंट्स, क्लियर इतना। अब देखो हम थर्ड हार्मोनिक के लिए क्या ईएमएफ इंड्यूस होगा वो निकालना है, ठीक है। तो मैं कैसे निकालूंगा, सिंपली थर्ड हार्मोनिक, ठीक है, उसके लिए मेरे को क्या चाहिएगा, थर्ड हार्मोनिक के लिए जो भी फ्लक्स होगा वो चाहिएगा, ठीक है, एंड जो भी थर्ड हार्मोनिक के लिए फ्रीक्वेंसी होगी वो चाहिएगी, ठीक है। तो क्वेश्चन में बोल दिया थर्ड हार्मोनिक के लिए जो आपका फ्लक्स है वो क्या है, टेन परसेंट ऑफ फंडामेंटल फ्लक्स, ठीक है। फंडामेंटल फ्लक्स क्या है, फाई एम, यानी इसका टेन परसेंट, यानी कि ten percent of phi M, ठीक है। फ्रीक्वेंसी कितनी है आपकी, three times, three times of F. तो यहाँ से ये कितना मिल गया देखो, thirty percent phi M and F. और ये कौन सी वैल्यू आपको मैंने बताई अभी, फंडामेंटल वैल्यू, ठीक है। तो यहाँ पे ये क्या मिला आपको, थर्टी परसेंट ऑफ ई, यानी जो थर्ड हार्मोनिक है का जो ये थर्ड हार्मोनिक में जो ई एम एफ इंड्यूस होगा ये कितना होगा, thirty percent of fundamental induce E M F, यानी कि ये हो गया थर्टी परसेंट, ठीक है। अब देखो सेकंड पूछा है फिफ्थ हार्मोनिक के लिए, फिफ्थ हार्मोनिक। अब देखो फिफ्थ हार्मोनिक में आपकी फ्रीक्वेंसी क्या रहती है, simply F five equals to पाँच गुना हो जाएगी, ठीक है, सिंपल। तो देखो इसमें जो फंडामेंटल ई एम एफ इंड्यूस होगा फिफ्थ हार्मोनिक का ई फाइव, वो सिंपली क्या होगा, जो भी फंडामेंटल फ्लक्स है, ठीक है, बेसिकली हार्मोनिक वाला जो फ्लक्स है इंटू जो भी आपकी फ्रीक्वेंसी है। तो यहाँ से देखो सिंपली ये कितना हो जाएगा आपका, इसने दिया है फोर परसेंट दिया है, ठीक है, फोर परसेंट ऑफ फंडामेंटल फ्लक्स, यानी कि फोर परसेंट of phi M, ठीक है। फ्रीक्वेंसी कितनी है, फाइव टाइम्स ऑफ एफ, तो ये कितना मिल गया आपका फाइव फोर जो ट्वेंटी, यानी कि twenty percent phi M into F, और ये वैल्यू क्या आपकी फंडामेंटल वैल्यू है ई एम एफ इंड्यूस की, ठीक है। तो यहाँ से ये मिल गया twenty percent of fundamental induce E M F. आपका आंसर क्या हो जाएगा, thirty percent and twenty percent, clear है, यानी ये ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर है। If a sinusoidal voltage source connected to a power transformer, no load current would be. तो देखो आपको मैंने लास्ट क्वेश्चंस में फेजर डायग्राम वगैरह समझाए थे, ठीक है। क्या आता है सिंपली देखो, ये आपका फाइव एम था, ठीक है, ये आपका जो प्राइमरी वोल्टेज है वी वन, क्लियर, देन ये आपका था I am यहाँ पे, ठीक है। सिंस नाइन्टी डिग्री लैग करेगा वोल्टेज से तो नाइन्टी डिग्री लैग करवा दिया। देन ये आपका हो गया था आई डब्ल्यू, ठीक है। देन इन दोनों का जो रिजल्टेंट है वो आपका ये हो गया, इन दोनों का रिजल्टेंट, क्लियर है। दोनों के बीच में एंगल क्या होगा, फाई नॉट. तो यहाँ पे आप देख सकते हो जो फाई नॉट है ना, इसकी वैल्यू क्या है, नाइन्टी डिग्री से क्या है, कम है ना, यानी कि जो भी आपका करंट है ना, ये कौन सा करंट है आपका, नो लोड करंट है, ठीक है। ये आपका है नो लोड करंट। जो भी आपका नो लोड करंट है ये आपका वोल्टेज से लैग करेगा और 90 डिग्री से कम करेगा, ठीक है। और आपका ना ये रहना हमेशा रिच इन थर्ड हार्मोनिक होगा, रिच इन थर्ड हार्मोनिक, ठीक है, क्योंकि आपका सेचुरेशन होता है उसकी वजह से, ठीक है, due to saturation saturation of iron core. जो आपका आयरन कोर है ना, उसका सेचुरेशन होगा ना, उसकी वजह से ये आपका थर्ड हार्मोनिक में बहुत रिच होता है, यानी डी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर है। बिकॉज देख सकते हो आपका फंडामेंटल वोल्ट, फंडामेंटल मतलब सिंपली आई नॉट की बात हो रही है, ठीक है, लैग करेगा वोल्टेज से लेस देन 90 डिग्री, तो देख सकते हो लेस देन 90 ही है। The transformer exciting current has two component, exciting current मतलब आई नॉट, ठीक है ना, एक्साइटिंग करंट मतलब हो गया आई नॉट. दो कंपोनेंट होते हैं इसके, ठीक है, एक आपका होता है मैग्नेटाइजिंग कंपोनेंट यानी I am, एक होता है कोर लॉस यानी कि आई डब्ल्यू, ठीक है। नेग्लेक्टिंग इम्पेडेंस ड्रॉप, देखो यहाँ पे सिंपली देखो ये आपका हो गया एक्साइटिंग करंट, ठीक है, दो टुकड़ों से बना हुआ होता है, एक आपका होता है आई डब्ल्यू, एक होता है I am, ठीक है। देखो जो I डब्ल्यू होता है ये हमेशा आपका इन फेज यानी फेज में होता है, इन फेज विथ जो भी आपकी प्राइमरी वोल्टेज है उसके साथ फेज में रहता है, ठीक है। और जो आपका I am होता है ये आपका हमेशा क्वाड्रेचर में रहता है, ठीक है, यानी कि क्वाड्रेचर, क्वाड्रेचर का मतलब बेसिकली 90 डिग्री, ठीक है ना, क्वाड्रेचर विथ वी वन, या फिर ऐसे लिखते हैं कि 90 डिग्री लैग करता है। क्लियर है? देखो इसने पहले पूछा मैग्नेटाइजिंग करंट का, फिर पूछा कोर लॉस का, ठीक है। तो मैग्नेटाइजिंग करंट तो 90 डिग्री हो जाएगा देखो, तो यहाँ पे हो जाएगा ये, देखो आपका आंसर क्या हो जाएगा, बी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर होगा। तो पढ़ भी सकते हो बी को, देखो the former lags the supply voltage nine by ninety degree while the latter is in phase with the supply voltage, यानी जो बाद वाला है यानी कोर लॉस कंपोनेंट वो तो फेज में रहेगा सप्लाई वोल्टेज के साथ, और जो पहले जो मैग्नेटाइजिंग करंट है ये आपका सप्लाई वोल्टेज से लैग करेगा 90 डिग्री से। क्लियर है? ये फेजर डायग्राम मैं ऑलरेडी आपको समझा चुका हूँ लास्ट क्वेश्चन में। Two thousand plus two hundred volt fifty hertz single phase transformer has an exciting current of point five ampere, ठीक है। देखो क्वेश्चन में बोला है कि आपका जो एक्साइटिंग करंट है यानी कि आई नॉट है पॉइंट फाइव एम्पियर दे दिया इसने, ठीक है। और इसने बोल दिया जो कोर लॉस है यानी पी आई क्या दिया इसने सिक्स हंड्रेड वॉट। क्लियर है यहाँ तक? इसने बोल दिया कि हमें बताइए कि मैग्नेटाइजिंग करंट क्या होगा। क्लियर है इतना? अब देखो इसका सिंपल मैं एक बार सर्किट बनाता हूँ, देखो कुछ इस टाइप का बनेगा ये, ये आपका सर्किट कुछ टाइप का ये कोर बन गया, ठीक है। देन ये आपकी यहाँ पे प्राइमरी वाइंडिंग बन गई, यानी ये आपकी हो गई सेकेंडरी वाइंडिंग। क्लियर इतना? अब देखो प्राइमरी वाइंडिंग में सप्लाई कितनी दे रहे हो आप, टू थाउजेंड। क्लियर है? रेशियो दे रखा है ना हमें two thousand slash two hundred. तो यहाँ पे देखो एक बार, ये करंट आपका होता है आई नॉट जो कि हमें दे दिया, ठीक है। ये करंट आपका होता है I W, ये होता है I am, ये एक्स एम, ये आपका होता है आर डब्ल्यू। क्लियर है? अब देखो जो आपका कोर लॉस होता है, कोर लॉस, ठीक है, ये आपका होता है due to due to R W. यहाँ पे जो आर डब्ल्यू रेजिस्टेंस है ना, ठीक है, इसकी वजह से आपका कोर लॉस होता है, ठीक है, आपके कोर में। तो देखो कोर लॉस हमें ऑलरेडी दे चुके हैं, ठीक है, सिक्स हंड्रेड वॉट दिया है। तो यहाँ से आप सिंपली देख सकते हो ये जो टू थाउजेंड वोल्ट है ना यहाँ पे, ठीक है, ये वाला, ये देखो पूरा का पूरा इस रेजिस्टेंस के अक्रॉस है, ठीक है, यानी कि कुछ इस तरह का है। ये देखो ये आपका आर डब्ल्यू है और इसके अक्रॉस पूरा वोल्टेज दे दिया हमें टू थाउजेंड वॉट, ठीक है। इसमें करंट आपका है I W. Clear है इतना? अब देखो इसने बोल दिया जो लॉस है इस वाले में वो कितना है, सिक्स हंड्रेड वॉट, ठीक है ना। Six hundred watt equals to I square W into R W, ठीक है। मेरे को आर डब्ल्यू की वैल्यू नहीं पता तो ऐसे सॉल्व नहीं कर सकता, तो इसको मैं और ऐसे भी तो लिख सकता हूँ पी इंटू आई डब्ल्यू, दोनों पावर के फॉर्मूले होते हैं। ये हो गया देखो core loss equals to voltage आपको है टू थाउजेंड, ठीक है, इंटू आई डब्ल्यू। तो यहाँ से I W कितना आएगा देखो ये आ जाएगा six hundred divided by two thousand, ठीक है। तो सिंपली सॉल्व करते हैं, ये आपको मिल जाएगा ज़ीरो पॉइंट थ्री एम्पियर। क्लियर है इतना। अब देखो यहाँ पे जो हमने ये इक्विवेलेंट सर्किट बनाया है, ठीक है, तो बेसिकली सर्किट बनाया ना, इसमें देखो आई नॉट की वैल्यू आप क्या लिखते हो सिंपली, जो भी आपकी आई डब्ल्यू की वैल्यू उसका स्क्वायर प्लस जो भी I am की वैल्यू उसका स्क्वायर, देन रूट में लिखते हो। ऐसे तो हम निकालते वैल्यू, बट हमें देखो आई नॉट दे दिया, आई डब्ल्यू हमने निकाल दिया कोर लॉस की मदद से, ठीक है। अब इजीली यहाँ पे I am निकाल सकते हैं हम। यहाँ से देखो I am क्या हो जाएगा, I M square equals to जो भी आई नॉट है उसका स्क्वायर माइनस आई डब्ल्यू का स्क्वायर, ठीक है। तो ये आपकी हो जाएगी वैल्यू, देखो इसका स्क्वायर करेंगे तो ये आपका होगा ज़ीरो पॉइंट टू फाइव, का स्क्वायर करेंगे तो ये होगा ज़ीरो पॉइंट नाइन, देन रूट में, ठीक है, ये आपको मिल जाएगा ज़ीरो पॉइंट वन सिक्स रूट में, ये आपका आ जाएगा ज़ीरो पॉइंट फोर एम्पियर। क्लियर है, यानी आपका आंसर क्या हो जाएगा डी। बेसिकली आपको बस ये पता होना चाहिए ना कि जो कोर लॉस होता है ना, ये कोर लॉस है, ठीक है, कोर लॉस आपका इस पर्टिकुलर रेजिस्टेंस की वजह से होता है, ठीक है। लॉसेस हमेशा किसकी वजह से होता है, रेजिस्टेंस की वजह से होता है। यहाँ पे जो इंडक्टर है ये तो एक क्या स्टोरिंग एलिमेंट होते हैं, ये कोई आपके लॉसेस के लिए रेस्पॉन्सिबल नहीं होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो लॉसेस दिया ये ऑब्वियस बात हो गई कि इस रेजिस्टेंस की वजह से दिया, तो हमने क्या किया सिंपली इसके अक्रॉस अगर नॉर्मली लॉस निकालना होता तो कैसे निकालते हैं, आई स्क्वायर आर करके, बट सिंस हमें आर की वैल्यू नहीं पता तो हमने क्या किया दूसरा फॉर्मूला यूज़ किया, वोल्टेज इंटू करंट, ये भी पावर का ही फॉर्मूला होता है। तो यहाँ से हमने सिंपली आई डब्ल्यू निकाल दिया, फिर हमें ये रिलेशन पता ही था, ठीक है, यहाँ से हमने I am निकाल दिया। A single phase transformer has turns ratio one ratio two and is connected to purely resistive load as shown in the figure. The magnetizing current is one ampere and the secondary current is one ampere. If the core loss and leakage reactance are neglected, ये हमने नेग्लेक्ट कर दिया, ठीक है, द प्राइमरी करंट इज, आपका प्राइमरी करंट क्या होगा, तो देखो इसका अगर नॉर्मली आप सर्किट बनाते हो तो कुछ इस टाइप का बनेगा ये। तो देखो ये आपका हो गया एक्स एम, ठीक है, मैं आर डब्ल्यू नहीं बना रहा, क्यों, बिकॉज इसने बोल दिया कोर लॉस हमें रिएक्टेंस को सबको नेग्लेक्ट करना है, तो मैंने आर वन भी नहीं बनाया, एक्स वन भी नहीं बनाया, ठीक है, सबको हमने नेग्लेक्ट कर दिया। देखो कुछ इस टाइप का आपका सर्किट है, ये प्राइमरी वाइंडिंग है, ठीक है, ये हमारी सेकेंडरी वाइंडिंग है। यहाँ तक आपका क्लियर है। ये आपका एक रेजिस्टेंस दे दिया इसने, ठीक है, और यहाँ पे देखो करंट कितना फ्लो हो रहा है, वन एम्पियर, रेशियो दिया है इसने वन रेशियो टू, और ये जो करंट है इस मैग्नेटाइजिंग करंट जो है ये वाला, ये आपको दिया है वन एम्पियर, और आपको बोला है आई वन को निकालिए। क्लियर है इतना। अब देखो मेरे को ये वाला करंट निकालना है। तो नॉर्मली जब आप इक्विवेलेंट सर्किट पढ़ते हो ट्रांसफार्मर का, तो यहाँ पे जो करंट होता है उसको क्या लिखते हो, सिंपली आई टू डैश, यानी कि जो भी करंट आपका यहाँ पे होता है तो आप क्या करते हो, प्राइमरी में शिफ्ट करते हो। तो देखो जब आप वन एम्पियर को प्राइमरी में शिफ्ट करोगे, ठीक है, तो वो हो गया I two dash. I two dash की वैल्यू क्या होती है, सिंपली जो भी ट्रांसफॉर्मेशन रेशियो है उससे ये डिवाइड हो जाता है, यानी कि one ampere divided by N, यानी कि वन एम्पियर डिवाइडेड बाय ये कितना है, वन रेशियो टू, यानी टू पर चला जाएगा। तो ये मेरे को मिल गया टू एम्पियर। क्लियर है, यानी यहाँ पे कितना करंट हो गया, टू एम्पियर। अब मेरे को सिंपली आई वन की वैल्यू निकालनी है। देखो आई वन की वैल्यू क्या हो जाएगी, आई वन इक्वल्स टू, देखो यहाँ पे ये हो गया वन का स्क्वायर प्लस टू का स्क्वायर, ठीक है, तो ये आपका आ जाएगा देखो फाइव, ठीक है, रूट में, तो फाइव का रूट करेंगे कितना आएगा आपका two point two four ampere. Clear है, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा इसके अकॉर्डिंग सी। तो देखो क्या होता है सिंपली जब भी आप सेकेंडरी से प्राइमरी में शिफ्ट करते हो पैरामीटर्स, ठीक है, तो देखो इसमें अगर आप है ना करंट को ट्रांसफ़र कर रहे हो, ठीक है, तो जो करंट होगा वो सिंपली ट्रांसफॉर्मेशन रेशियो से डिवाइड हो जाएगा। अगर आप Z यानी इम्पेडेंस को ट्रांसफ़र कर रहे हो तो वो हो जाएगा एन स्क्वायर जेड, ठीक है। वोल्टेज को ट्रांसफ़र कर रहे हो तो वो सिंपली हो जाएगा एन इंटू वी। यहाँ पे एन की वैल्यू आपको क्या लेनी है, N one divided by N two, ठीक है ना। तो आपका आंसर हो गया इस क्वेश्चन में सी। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं। At which condition of the transformer the equivalent circuit will be shown in the figure. तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये क्या आपका आर नॉट, ये है एक्स नॉट, ठीक है। ये बेसिकली क्या हो गया आपका मैग्नेटाइजिंग कंपोनेंट, ठीक है, या फिर मैग्नेटाइजिंग रिएक्टेंस जिसको बोलते हो, मैग्नेटाइजिंग रिएक्टेंस, क्लियर है। और ये आपका हो गया core loss component, core loss component, clear है। इसके आगे नॉर्मली आपका क्या होता है, प्राइमरी वाइंडिंग होती है, ठीक है, कुछ इस टाइप की, और वहाँ पे आगे आपकी सेकेंडरी वाइंडिंग होती है। तो ये सर्किट आपका किसका होता है, ओपन सर्किट का होता है, ठीक है, अंडर ओपन सर्किट, ठीक है। ओपन सर्किट टेस्ट और शॉर्ट सर्किट टेस्ट हम करते हैं, क्लियर है। तो यहाँ पे देखो ये क्या आपका, इसमें देखो आपने क्या कर रखा है, शॉर्ट कर रखा है, ठीक है। तो ये आपकी कौन सा है, शॉर्ट सर्किट टेस्ट, ये आपका हो गया ए, ठीक है। अब देखो इस शॉर्ट सर्किट टेस्ट में क्या है, आपको यहाँ पे क्या दिया आर जीरो वन और एक्स जीरो वन। अब ये सिंपली इनका मतलब क्या है कि जो आपका आर जीरो वन है, ठीक है, इसका मतलब है कि आपके सेकेंडरी साइड में जितने भी रेजिस्टेंस थे, ठीक है, उनको हमने प्राइमरी में शिफ्ट कर दिया। तो इसका इक्विवेलेंट क्या होगा, देखो सिंपली जो भी आपका प्राइमरी में रेजिस्टेंस था प्लस एन स्क्वायर इंटू जो भी आपका सेकेंडरी में था। वैसे आपका देखो जो रिएक्टेंस है जो भी प्राइमरी में था plus N square into जो भी सेकेंडरी में था। एन की वैल्यू क्या लेंगे हम, N one divided by N two, ठीक है। ये दोनों फॉर्मूले आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। देखो अगला क्वेश्चन देखते हैं। In the transformer the exciting current will be in phase quadrature with the impress voltage provided. अब देखो यहाँ पे समझो, एक्साइटिंग करंट मैंने बताया था ना आई नॉट, ठीक है। देखो ये क्या बोल रहा है, ये आपका है फाई एम, ठीक है, ये आपका हो गया प्राइमरी वोल्टेज या फिर सप्लाई वोल्टेज, क्लियर है। तो देखो जब मैग्नेटाइजिंग करंट की बात करते हो I am, वो हमेशा इस वोल्टेज से 90 डिग्री पीछे होता है, ठीक है। और जो आपका कोर लॉस कंपोनेंट होता है, ठीक है, वो हमेशा वोल्टेज के साथ फेज में रहता है। और ये आपका हो गया आई नॉट, क्लियर है, एंड ये आपका हो गया इसके बीच में फेज डिफरेंस, क्लियर है। बट इस क्वेश्चन में क्या बोला कि आपका जो वोल्टेज है और जो ये वाला एक्साइटिंग करंट है, ठीक है, इनके बीच में एंगल है 90 डिग्री। अब ज़रा सोचिए ये एंगल 90 डिग्री कब होगा इनके बीच में, ठीक है, कब हो सकता है, जब आपकी ये वाली वैल्यू जीरो हो जाए, क्लियर है इतना। बिकॉज देखो जैसे ये जीरो होगी ना, अब आपका फेजर है देखो कैसा बनेगा। बिकॉज देखो इसमें क्या हो रहा था कि जब आपका ये ज़ीरो नहीं था तब आपका ऐसे रिजल्टेंट आपको लेना पड़ रहा था, बट अब क्या हो जाएगा कि आपका जो रिजल्टेंट है वो I am और आई नॉट सेम हो गया, यानी एक्साइटिंग करंट मैग्नेटाइजिंग करंट के इक्वल हो गया, बिकॉज अब कोई भी कोर लॉस कंपोनेंट नहीं है। तो अब क्या हो गया इनके बीच में 90 डिग्री, यानी कि अब जो आपका सप्लाई वोल्टेज है और जो एक्साइटिंग करंट है ये कहाँ गए, क्वाड्रेचर में। क्वेश्चन में यही बोला था इसने, क्लियर है। यानी कि देखो phase quadrature, exciting current and supply voltage, clear है। तो ये कब होंगे, जब आपका जो ये कोर लॉस कंपोनेंट है, क्लियर है, कोर लॉस, इनको आप क्या कर दो, जीरो कर दो, ठीक है। और, और आपको जो लीकेज करंट है, sorry leakage reactance, leakage reactance उसको भी जीरो रखना पड़ेगा एंड आर डब्ल्यू को भी जीरो, ठीक है। ये दो चीज़ आपको करेंगे तो आपको क्या हो जाएगा, सिंपली ये 90 डिग्री मिल जाएगा। तो ये किस में होता है आपका आइडियल ट्रांसफार्मर, क्लियर है। आपको क्या करना पड़ेगा, both the leakage impedance drop and the core loss are ignore, clear है। The power factor of a power transformer on no load will be, आपका देखो जो नो लोड होता है, ठीक है, सिंपल पहले देखो फेजर डायग्राम से दोनों क्वेश्चन एक साथ आपको समझा देता हूँ। देखो ये आपका फाई एम, ठीक है, ये आपका सप्लाई वोल्टेज। तो देखो यहाँ पे आपका क्या होता है, मैग्नेटाइजिंग करंट, ये आपका होता है आई डब्ल्यू। अब ज़रा सोचिए आपका कोई भी लोड नहीं लगा हुआ, ठीक है, लोड नहीं है तो आपका जो मेन कंपोनेंट है करंट का, ठीक है, लोड ही कुछ नहीं है, तो आपका जो मेन करंट का कंपोनेंट कौन सा होगा, मैग्नेटाइजिंग करंट वाला होगा, बिकॉज उसको आपके कोर को मैग्नेटाइज करना है, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हो मैग्नेटाइज वाला जो कंपोनेंट है वो मैंने बड़ा बनाया है, ठीक है, बिकॉज ये आपको ज़्यादा चाहिएगा कोर को मैग्नेटाइज करने के लिए, ठीक है, और आपका कोई लोड भी नहीं है। तो उससे क्या होता है, देखो अब जो रिजल्ट है बनेगा वो यहाँ पे आपका बनेगा, ठीक है, आई नॉट। अब ये आपका हो गया फाई नॉट। तो देखो यहाँ पे देख सकते हो आपको जो फाई नॉट है वो बहुत ज़्यादा है, और ज़्यादा किसकी वजह से हुआ, मैग्नेटाइजिंग करंट की वजह से, ठीक है। तो अगर फाई नॉट ज़्यादा है तो अब कॉस फाई नॉट क्या हो जाएगा, बहुत कम हो जाएगा, क्लियर है। तो ये किसकी वजह से होता है, पावर फैक्टर बहुत कम, मैग्नेटाइजिंग रिएक्टेंस की वजह से होता है, ठीक है। और अगर इसकी वैल्यू की आप बात करते हो ना कॉस फाई नॉट की, तो ये आपकी होती है जीरो पॉइंट वन से लेके जीरो पॉइंट टू तक, क्लियर है। अब देखो ये तो हो गई कॉस पावर फैक्टर की बात। अगर एंगल की बात करते हो तो ये आपका होता है सेवेंटी फाइव डिग्री से लेके नाइन्टी डिग्री के बीच में, ठीक है। तो ये डेटा आपको पूछा जाता है, तो इसका तो आंसर हो गया डी एंड इसका हो गया A. In the transformer core a material having high reluctance high reluctance path but having same hysteresis loop is employed, ठीक है। तो इससे क्या फ़र्क पड़ेगा ये बताना है। तो देखो जब आप रिलक्टेंस की बात करते हो, ठीक है, यानी कि एस क्या होता है आपका one upon mu L by A, unit होती है एम्पियर टर्न पर वेबर, ठीक है, या फिर हेनरी इनवर्स, ठीक है। ये आपका होता है रिलक्टेंस का फॉर्मूला। बेसिकली एक तरह से ये रेजिस्टेंस के जैसे ही होता है, ठीक है। रेजिस्टेंस आपके करंट का अपोज करता है, या फिर रिलक्टेंस आपके फ्लक्स का अपोज करता है, ठीक है। अब ज़रा सोचिए अगर आपका जो रिलक्टेंस है, ठीक है, यानी कि एस, ये आपके फ्लक्स का अपोज करेगा फाई का, क्लियर है। अब क्या होगा, आपका जो मैग्नेटाइजिंग करंट है, ठीक है, I am, वो क्या चाहिएगा आपको, ज़्यादा चाहिएगा कोर को मैग्नेटाइज करने के लिए, क्लियर है। देखो रिलक्टेंस आपके सर्किट का आपने बढ़ा दिया, ठीक है, बहुत ज़्यादा कर दिया आपने रिलक्टेंस, उसकी वजह से क्या होगा, और फ्लक्स को फ्लो होने में बहुत अपोजिशन मिलेगा, क्लियर है। रेजिस्टेंस के जैसे समझो बहुत अपोजिशन होगा। तो अब क्या होगा, जो कोर है आपका आयरन कोर, वो मैग्नेटाइज इजीली नहीं होगा। तो मैग्नेटाइज करने के लिए अब जो आपको मैग्नेटाइजिंग करंट चाहिएगा वो बहुत ज़्यादा चाहिएगा, ठीक है, ज़्यादा चाहिएगा, तो यानी कि आपका मैग्नेटाइजिंग करंट क्या होगा, सिंपली इंक्रीज होगा, क्लियर है। और जो आई ई होता है, आई ई कौन सा आपका, जो कोर लॉस कंपोनेंट में होता है, ठीक है, आर डब्ल्यू मैंने लिखवाया था ना, उसमें जो करंट होता है उस पर कोई इफेक्ट नहीं आएगा आपके रिलक्टेंस से, क्लियर है। Primary winding of a transformer comprises of two identical windings in parallel. If one winding is remove, magnetizing current will be. तो देखो आपने पढ़ा होगा मैग्नीटो मोटिव फोर्स, ठीक है, एम एम एफ, इसको हम सिंपली लिखते हैं number of turns into current. तो ये आपका हमेशा कांस्टेंट रहेगा, कांस्टेंट, क्लियर है। तो देखो यहाँ पे क्या है, दोनों फिलहाल स्टार्टिंग में क्या थे, पैरेलल में कनेक्ट थे, क्लियर है। देखो पैरेलल में कनेक्ट थे तो नंबर ऑफ टर्न्स बहुत सारे थे। अब जैसे आपने एक जो वाइंडिंग थी तो रिमूव कर दिया, तो आपने क्या किया, नंबर ऑफ टर्न्स कम कर दिए।
नंबर ऑफ टर्न्स आपने कम कर दिया है, तो अब देखो एम एम एफ तो आपको कांस्टेंट होगा, उसके लिए क्या होगा, आपका जो मैग्नेटाइजिंग करंट है I am, ये क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, ठीक है। यानी जितने रेशियो से आपके नंबर ऑफ टर्न्स कम हुए उतने ही रेशियो से आपका मैग्नेटाइजिंग करंट बढ़ जाएगा, जिससे आपका जो एम एम एफ है वो कांस्टेंट रहेगा, ठीक है, यानी कि डबल हो जाएगा magnetising current. The core flux of a practical transformer with a resistance load, simply क्या होता है, आपका कांस्टेंट रहता है फ्लक्स लोड के चेंज होने के साथ भी, ठीक है। ये मैंने आपको लास्ट लेक्चर में समझा दिया था। Figure shows an ideal single phase transformer. The primary and secondary coil are wound on a core as shown. Turns ratio N1 by N2 equal to 2. The correct phasor of E1, E2 and current I1, I2 and core flux phi are shown in the figure. Clear है यहाँ तक? तो क्वेश्चन में देखो आइडियल ट्रांसफार्मर दिया, ठीक है ना, आइडियल ट्रांसफार्मर यानी कि आपका आर वन भी नहीं है, एक्स वन भी नहीं है, आर टू भी नहीं है, एक्स टू भी नहीं है और आर डब्ल्यू भी नहीं है। क्लियर इतना? अब देखो यहाँ पे इसमें देखो करंट कैसे है, ऐसे फ्लो हो रहा है, ठीक है। यहाँ पे सिंपली आप एम्पियर लॉ लगा सकते हो, एम्पियर का राइट हैंड रूल, आपकी सारी फिंगर्स को करंट की डायरेक्शन में प्लेस करो और आपको जो थंब होगा वो फ्लक्स की डायरेक्शन बताएगा, ठीक है। तो यहाँ से आपका फ्लक्स ये कुछ इस तरह फ्लो हो रहा है, क्लियर है, ये आपका फ्लक्स है, फाई वन लिख लेता हूँ, ठीक है, फर्स्ट वाइंडिंग की वजह से। यहाँ पे देखो, यहाँ पे इसने करंट की डायरेक्शन दे रखी है, ठीक है ना, तो जिस तरह दी है ये आपकी करंट की डायरेक्शन है, ठीक है, यही आपकी डायरेक्शन है करंट की। तो यहाँ पे देखो फिंगर्स को रखो करंट की डायरेक्शन में, तो फ्लक्स की डायरेक्शन क्या होगी आपकी, ये वाली, ये आपका क्या होगा फाई टू। तो यहाँ पे देख सकते हो फाई वन और फाई टू क्या हो रहे हैं, एक दूसरे के अपोजिशन में, ठीक है, यानी कि आपका जो लेंज लॉ है वो फॉलो हो रहा है, क्लियर है, लेंज लॉ फॉलो हो रहा है, तो यानी कि अब जो ई एम एफ इंड्यूस होगा, ठीक है, ई वन और ई टू, ठीक है, दोनों ही आपके सेम फेज में रहेंगे, क्लियर है। अगर ये आपका डिफरेंट फेज में होता, ठीक है, यानी कि फाई वन और फाई टू अगर अपोजिशन में नहीं होते तब आपको लेंज लॉ लगाना पड़ता, फिर क्या करना पड़ता, ई वन और ई टू को अपोजिट में बनाना पड़ता ऐसे, ठीक है। बट यहाँ पे आपका लेंज लॉ ऑलरेडी फॉलो हो रहा है, क्लियर है, तो ये आपके सेम फेज में रहेंगे, ठीक है इतना। तो देखो नॉर्मली फेजर कैसा रहता है आपका, सिंपली ये आपका फाई एम, ये आपका ई वन, क्लियर है। अब देखो सिंस लेंज लॉ फॉलो हो रहा है, ठीक है, तो ई टू भी आपका इस ई वन के साथ ही आएगा। अगर आपका फॉलो नहीं होता, यानी ये करंट की डायरेक्शन अगर ऐसी नहीं होती, इसके अपोजिट में होती, तो ई टू आपको नीचे बनाना पड़ता, क्लियर है ये चीज़। और यहाँ पे देखो सिंस ये आइडियल ट्रांसफार्मर है तो आपके जो रेजिस्टेंस, रिएक्टेंस कुछ भी कंपोनेंट नहीं है, तो जो करंट की करंट होंगे, ठीक है, उनका फेजर भी आपके सेम में ही रहेगा, I one I two, clear है। आपका आंसर क्या होगा, फिगर ए, ठीक है। आपके बुक में फिगर बी दिया है बट करेक्ट आंसर होगा आपका फिगर ए।
The flux in the transformer core, जो ट्रांसफार्मर कोर होता है उसमें जो फ्लक्स होता है वो क्या होता है, सिंपली कांस्टेंट रहता है, लोड में कुछ भी चेंज करो, ठीक है, ऑलरेडी समझा चुका question. The mutual flux in a loaded transformer can be varied by, अब देखो आपका जो कोर होता है, ठीक है, कुछ ये आपका कोर होता है, ठीक है, ये आपका कोर होता है, यहाँ पे आप वाइंडिंग बनाते हो, ठीक है, देन यहाँ पे एक ये सेकेंडरी में वाइंडिंग बनाते हो इस टाइप में, ठीक है। तो देखो इसमें जब आप करंट देते हो तब क्या होता है, इसमें एक फ्लक्स प्रोड्यूस होता है कुछ इस टाइप में, ठीक है, और एक फ्लक्स आपका ऐसे ये फ्लो होता है, यहाँ तो कोई डाउट नहीं। अब देखो ये जो फ्लक्स होता है ना आपका, ये वाला, ये वाला, ये आपका एक तरह से लीकेज फ्लक्स बोलते हैं इसको हम, लीकेज फ्लक्स, ठीक है, जिसकी वजह से आपका सेल्फ इंड्यूस ईएमएफ जनरेट होता है। और ये जो फ्लक्स होता है ये आपका म्यूचुअल फ्लक्स कहलाता है, म्यूचुअल फ्लक्स। क्लियर है ये चीज़। अब देखो ये जो आपका कोर है, आयरन कोर, आयरन कोर, तो देखो इस आयरन कोर का जो रिलक्टेंस होगा, रिलक्टेंस मतलब जो इस फ्लक्स का अपोजिशन करे, ठीक है। तो देखो अगर आप इसके फ्लक्स को इंक्रीज़ कर देते हो, ठीक है, सॉरी, अगर आप इस आयरन कोर के रिलक्टेंस को इंक्रीज़ कर दोगे तो भी इस म्यूचुअल फ्लक्स को इस पर्टिकुलर पाथ पे चलने के लिए कठिनाई होगी, यानी अपोजिशन मिलेगा ना इसको, क्लियर है। तो यानी इस म्यूचुअल फ्लक्स को कैसे वेरी कर सकते हो, इस आयरन कोर का रिलक्टेंस को वेरी करके, क्लियर है, यानी कि reluctance of the magnetic path. ये चीज़ क्लियर है आपकी। The primary ampere turn are counter balance by, अब देखो आपने सिंपल करंट का सॉरी ट्रांसफार्मर में ये रिलेशन तो पढ़ ही रखा है, V one by V two equals to N one by N two equals to I two by I one, clear है। तो सिंपली देखो इन दोनों को मैं यूज़ करता हूँ तो ये क्या हो जाएगा, देखो I one into N one equals to N two into I two. तो देख सकते हो यहाँ पे ये क्या है, करंट की यूनिट क्या होती है एम्पियर, और एन की क्या होती है नंबर ऑफ टर्न्स। तो ये हो गया एम्पियर टर्न कौन सी साइड का, प्राइमरी साइड का। ये किसका हो गया एम्पियर टर्न, सेकेंडरी साइड का। तो जो आपका प्राइमरी साइड का एम्पियर टर्न है ये काउंटर बैलेंस किससे होता है, सेकेंडरी साइड एम्पियर टर्न से। क्या हो जाएगा, A option correct answer. Clear है। ये बेसिकली आपके किसका फॉर्मूला होता है, N into I M M F. Clear है। मैग्नेटोमोटिव फोर्स का ये तो फॉर्मूला होता है, number of turns into current. तो आज के लिए बस इतना ही करेंगे, बाकी क्वेश्चन हम अगली वीडियो में करेंगे। Thank you very much.